नमस्ते फ्रेंड्स मैं हूँ धननजय उमीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे इनका नाम है महीरसा और इनके पिताजी एकान सिंदे का जो शिवशेना पाटी है उसमें लीडर है या पॉलिटीशन है और ये जो आपको BMW गाड़ी दिखरी है ये महीरसा के नाम पे र कुछ दिनों पहले ही मुंबई में एक बहुत बड़ा होड़िंग गर जाता है जिसमें लोगों की जान जाती और इसमें भी एक इनक्वैरी बठाया जाता है उसके बाद अभी जो रीसें घटना घटी है हतरस में जहां पे 120- país लोगों की जान जाती है और वहाँ पे भी इ पोडिशरी के क्या रोल रहने वाला है ये वो exactly BMW गाड़ी है जब accident हो जाता है तो इसके number plate या और भी वैसे बहुत सारे चीज़ों को इस गाड़ी से हटाया गया था जिसको देखे identify किया जा सकता था और फिलहाल ये गाड़ी मुंबई पुलिस के custody में है लेकिन जो main accused है मिहि भी पुलिस के गिरफ्त में नहीं है मिहिर शा के जो driver थे इनका नाम है राज रिशी राजिंदर सिंग बिदावत जो पुलिस ने court में statement दिया है उसके हिसाब से जब ये accident होता है तो मिहिर सा इस गाड़ी को चला रहे होते हैं लेकिन जब accident के बाद मिहिर सा अपने driver को कहते हैं कि आप driving seat ले लो ताकि कहीं से भी ये ना लगे कि ये जो accident किया गया है उस वक्त मिहिर सा गाड़ी चला रहा था और पूरे investigation को भी mislead करने का प्रयास किया जाता है ये exactly statement दिया गया है पुलिस के दवारा court में और जिस स्कूटी को ये BMW हिट करते हैं उस स्कूटी में उ और उसके बाद लगभग लगभग कुछ डेड़ किलोमेटर तक इस स्कूटी को घसीटा जाता है तो एक बहुत ही common सा चीज आप समझ सकते हैं कि अगर normally आप किसी भी खुर्दड़े first पे अगर आप simply अकर अपने fingers को भी रगड़ते हैं दो-तीन बार तो वहाँ पे भी घटना के बाद अगर कोई बज़ भी जाता है तो उनके body parts में इतने सारे multiple damages हो जाएंगे कि शायद इसे कहीं ज़्यादा अच्छा वो तो यही मानते या वो यही मनाएंगे भगवान से कि उनका मर जाना ही अच्छा था जब ये accident हो जाता है तो मिहीर अपने पिताजी को call क रहते हैं ताकि किसी भी तरीके से ये साबित किया जाए कि जिस वक्त ये accident हुआ था उस वक्त जो उनके driver थें राज रिशी वही उस गाड़ी को चला रहे थें लेकिन normally क्या है कि भारत में अब almost सभी cities में बढ़ चड़ कर लों CCTV अपने घरों या अपने दुकानों के आसप लगाते हैं तो इस घटना में क्या होता है कि जो CCTV फोटेजर से उसको देखा जाता है उसके बिहाफ पे फिर identify किया जाता है और ये पुलिस के दुवारे establish किया जाता है कि जो गाड़ी को चलाया जा रहा था वो मिहीर के दुवारा ही चलाया जा रहा था और उसके बाद सहीता के हिसाब से register किया गया है अब ये exactly देखना अपने आप में काफी interesting है कि जब ये पुरा मामला court में पहुंचता है तो वहाँ पे किस तरीके से सवाल जवाब होते हैं और कितना effective तरीके से पुलिस इस case को handle करते हैं या in fact उनको handle करने की permission मिलती है एक जो सोचने वाली बात है कि आखिर में एक common civilian जो अपने पूरे जिंदगी भर कमाता है taxes पे करता है वो बहुत मुश्किल से एक food wheeler गाड़ी खरीद पाता है लेकिन almost भारत के सभी politician उनके पास बहुत ही high end गाड़िया होती है और एक आम जनता इतने ही बेवकूफ है कि अपने ideology को साबित करने के लिए वो किसी भी politician या किसी भी political party को इस हद तक support करते हैं कि क्या सही है क्या गलत है उसे ही evaluate करना भूल जाते हैं अगर बात किया जाये तो 6 और 7 तारी के रात में जिस बार में बैट के ये लोंग alcohol consume किये थे वहाँ पे कुछ बिल आता है 18,730 रुपेगा तो कहने का करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि अगर आपके body में alcohol होता है या आपके urine में अगर alcohol होता है तो लगभग वो 72 घंटे के बाद वो आपके body से automatically निकल जाता है तो अगर आप 4-5-6 दिनों के बाद अगर आपको police पकड़ते हैं और आपको medical examination के लिए भेजा जाता है त तो chances काफी high होता है कि आपके body में जो alcohol है वो ना निकले और जब ये सब बात आप बहुत ही simple google search से मालूम पड़ सकता है तो I am sure कि जो रसुगदार लों होंगे उनके पास और भी contacts होते होंगे जहां पर उनके पास और भी refined information आता होगा अभी कुछ दिनों पहले ही एक और incident म Mumbai में हुआ था जहां पर दो लोगों की जान जाती है और जो उस वक्त गाड़ी चला रहा था वो एक minor था यानि के 18 साल से कम का था और जहां तक बात किया जाए कावेरी जो अब इस दुनिया में नहीं रही उनके husband के बारे में तो आप समझ सकते हैं कि कि किसी भी family के लिए क इतना बड़ा एक setback हो सकता है जहां पर उनके family के एक बहुत ही important member चला जाए जिनके दो बच्चे रहें तो more or less एक father किस तरीके से अपने घर को manage करेंगे अपने बच्चों को देखेंगे और किस तरीके से वो कमा के बाहर से लाएंगे जो exact statement इस्तेमाल किया गया प्रदीप के दवारा वो कुछ इस तरीके से था कि वो लोग बहुत ही बड़े लोग है और उनको कुछ भी नहीं होगा जो कि almost एक बहुत ही सच बात है बहुत ही कम ऐसे cases भारत में होते हैं जहां पर अगर आप रसुग उदार हैं तो आपको कुछ होता है कहीं न कहीं आप बहुत सार के से मारे जाएंगे जहां पर एक बंता हुआ ब्रिज ठूट जाता है एक्जाम के question paper leak हो जाते हैं और more or less कुछ ऐसे ही घटनाए घटते रहती हैं I hope that you like the video अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा मैं चाहूंगा कि आप wonderful day thank you take care good bye